Hello and welcome to TV का पता का दोस्तों, बिक बोस 16 की विनर नहीं बन पाई प्रियंका चाहर जौदरी लेकिन दोस्तों, प्रियंका की हार पर निमरित को और आलूवालिया का आया सबसे बड़ा शौकिंग रियाक्षन जी हाँ निमृत का रियाक्शन कुछ इस तरह से सामने आया जिसके बाद प्रियंका भी मूँ तोड जवाब देने पर मजबूर हो गई जी हाँ ऐसा क्या कह दिया निमृत ने प्रियंका के इविक्शन पर बताएंगे आपको सब कुछ पूरिविस्तार से बर बिफोर दाट दो नोट फर्गेट टो सब्सक्राइब टीवी का पटाका दोस्तों बिक पॉस सीजन सोला का ग्रान फिनाले आखिरकार पूरा हुआ लेकिन निमृत को और आलू वालिया ने तो अपना मूँ खुल कर तब खोला जब प्रियंका आई घर से बाहर जी हाँ प्रियंका टॉप थ्री में बाहर हो गई और ऐसे में प्रियंका को लेकर निमृत ने बहुत बड़ा रियाक्शन दिया जिसके बाद निमृत की बाद का मूँ तोड़ जवाब देना तो बनता ही था इसलिए प्रियंका ने कुछ ऐसा बोल दिया निमृत को जिसके बाद सल्मान खान ने तालिया तो बजाई ही लेकिन निमृत की तो सरयाम इंसल्ट हो गई वेल दोस्तो आपको बता दें कि जैसे ही प्रियंका बाहर आई तब जोर जोर से तालिया बजा कर खुश होने लगी थी निमृत और ये तक चिलाने लगी थी निमृत हक से मंडली हक से MC शिव deserving winners बिग बॉस कभी कुछ गलत करेंगे ही नहीं लेकिन जब grand finale खतम हुआ और सब लोग आपस में गले लग रहे थे तब ऐसे में जोर जोर से चिलाती हुई नजर आई यहाँ पे निमृत और ये बोला कुछ लोग अपने आपको जादा ही winner समझ रहे थे हवा में उड़ने लगे थे बिग बॉस ने सही तरीके से उन्हें जमीन पर ला दिया दोस्तों प्रियंका साफ साफ समझ गई कि ये इशारा ये टॉंट उनकी तरफ है प्रियंका ने कहा कि मैं किसी के पीट पीचे नहीं बोलती निमृत मूप जवाब देने की हिम्मत रख जरुरत है ही नहीं क्योंकि इस बारे में तो खुछ सल्मान सर ने बता दिया कि उनको मेरा एलिमिनेशन कितना शौकिंग लगा इससे साफ समझाता है निमृत को और आलुवालिया कि मैं कितनी जादा डिजर्विंग हो तुम्हारे एलिमिनेशन पर तो सल्मान सर ने ऐसा को कोई रियाक्शन नहीं दिया तुम्हें तो किसी ने पूछा भी नहीं ऐसे में साफ दिख रहा है कि जीत कर भी कौन हार गया और हार के भी कौन जीत गया वैल दोस्तो प्रियंका के इस मूँ तोड़ जवाब पर निमृत का मूँ तो छोटा सा हो गया और सब के सामने प्रि तालिया बजा दी और निम्रित की हो गई इंसल्ट क्या कहेंगे आप हमें अपने व्यूज कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूले